albert einstein एक महान साइंटिस्ट, एक ऐसा वैज्ञानिक जिसे उसके स्कूल से मंदबुद्धि बालक बोलकर बाहर निकाल दिया गया, लेकिन वही बच्चा विश्व का सबसे जीनियस साइंटिस्ट बना। albert einstein का जन्म 14 मार्च अठारह में एक यहूदी परिवार में हुआ। इनका जन्म जर्मनी में हुआ था। जब इनका जन्म हुआ तो बचपन से ही ये थोड़े से बाकी बच्चों से बहुत अलग थे। बाकी बच्चों के साथ इनको खेलना पसंद नहीं था। जब इनका जन्म हुआ तो इनका सर का जो साइज था वो बाकी बच्चों से बहुत ज़्यादा बड़ा था। ये हमेशा से ही प्रकृति के करीब रहना पसंद करते थे। आइंस्टीन धीमे धीमे बड़े होते चले गए। जब ये चार साल के हो गए उस समय तक इन्होंने अपने मुंह से एक शब्द भी नहीं बोला था। इनके माता पिता इस बात को सोचकर बहुत ज़्यादा परेशान रहते थे। लेकिन एक दिन डाइनिंग टेबल पर ये अचानक से बोलते हैं कि सूप बहुत गर्म है। इस बात से इनके पेरेंट्स बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो गए। उन्हें बड़ा आश्चर्य हुआ कि जो बच्चा अब तक कुछ नहीं बोला, अचानक से एक इतना बड़ा सेंटेंस कि आज सूप बहुत गर्म है। जब इनके पिता ने इस बात का कारण पूछा तो इन्होंने कहा, आज तक मुझे कभी इस घर में कोई प्रॉब्लम ही नहीं हुई, इसलिए मैं कुछ बोला नहीं। धीमे धीमे आइंस्टीन बड़े होते चले गए। इनको स्कूल में एडमिशन करवाया गया। ये बहुत ही ज़्यादा इनके अंदर क्यूरियोसिटी रहती थी, बहुत ज़्यादा जिज्ञासु व्यक्ति थे। हर सवाल का जवाब इन्हें ढूंढना होता था और इसी वजह से स्कूल में टीचर्स ने इनको मंदबुद्धि बालक बोलना स्टार्ट कर दिया। ये बहुत परेशान रहने लगे। एक दिन इनके टीचर ने इनकी माँ के लिए एक लेटर लिखा और कहा कि ले जाकर अपनी माँ को दे देना। इन्होंने वो लेटर ले जाकर अपनी माँ को दिया और बाद में माँ से पूछा कि माँ, इस लेटर में क्या लिखा हुआ है? तो उनकी माँ ने कहा, बेटा इस लेटर में लिखा है कि, उनकी माँ रोने लगी, वो इमोशनल हो गई और उन्होंने कहा कि बेटा इस लेटर में लिखा है कि आपका बच्चा बहुत इंटेलिजेंट है, हम इसको नहीं पढ़ा सकते, इसलिए आप ही इसका लालन पालन कीजिए, मतलब आप ही इसको पढ़ाइए, हम नहीं पढ़ा सकते। धीमे धीमे ये अपनी स्टडी और आगे करने लगे। जिज्ञासु बहुत ज़्यादा थे, इनके अंदर हर सवाल का जवाब ढूंढने की जिज्ञासा रहती थी। इसके बाद ये बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी थी इनके अंदर, जिज्ञासु व्यक्ति थे, ब्रह्मांड के बारे में जानना चाहते थे, यूनिवर्स के बारे में डिटेल में जानना चाहते थे। इन्होंने थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को दिया, जिसके नाम से इन्हें जाना जाता है। आइंस्टीन इतने इंटेलिजेंट थे कि उस समय उन्होंने स्पीड की लाइट से ट्रैवल करने की थ्योरी बताई, जिस बात को सुनकर लोग बहुत शॉक्ड हो गए। लेकिन ये रिसर्च करते रहे कंटिन्यूटी के साथ। ये अपनी लाइफ में फेलियर से नहीं डरते थे। इनका मानना था कि फेल होते रहो, लेकिन हमेशा नई चीजें करते रहो, नई खोज में लगे रहो। जो गलती एक बार करो उसे दोबारा मत करो। आइंस्टीन धीमे धीमे समय के साथ बुद्धिमान होते चले गए।
ये इतने इंटेलिजेंट थे कि पूरी की पूरी रिसर्च अपने माइंड में कैलकुलेट कर लेते थे, उसका रिजल्ट निकाल लेते थे और उसके बाद जब लेबोरेटरी में उस रिसर्च को प्रयोग किया जाता था तो उसके रिजल्ट बिल्कुल सेम टू सेम वही निकलते थे जो इन्होंने अपने माइंड में कैलकुलेट किया था। तो अब आप समझ सकते हैं कि albert einstein कितने इंटेलिजेंट व्यक्ति थे। जर्मनी के बाद आइंस्टीन अमेरिका में शिफ्ट हो गए। वहां पर उन्होंने एक यूनिवर्सिटी को ज्वाइन किया और जब यूनिवर्सिटी के एक कर्मचारी ने उनसे पूछा कि सर आप बताइए, आपको रिसर्च में कुछ सामान चाहिए होगा तो आप बताइए कि मैं आपके लिए क्या-क्या मंगवा दूं। तब इन्होंने बहुत शांति से कहा कि मुझे कुछ चौक दे दो, एक बोर्ड दे दो, पेन और पेपर दे दो, और हाँ एक टोकरी लाना मत भूलना, उसमें मैं बहुत सारे वेस्ट पेपर फेंकूंगा क्योंकि मैं गलतियां बहुत करता हूं। 1922 का समय है। albert einstein टोक्यो के एक इंपीरियल होटल में रुके हुए थे। वहां ये एक लेक्चर के लिए गए थे। तभी इनके पास एक मैसेंजर आता है और आकर उनसे बोलता है कि सर आप नोबेल प्राइज के लिए सिलेक्ट हो गए हैं, आपको नोबेल प्राइज मिलने वाला है। उस समय ये काफ़ी दयालु व्यक्ति थे, तो उस समय उन्होंने सोचा कि इसको कुछ रिवॉर्ड दिया जाए, लेकिन उस समय इनके पास कुछ नहीं था। तो इन्होंने एक पेन और पेपर लिया और उसमें जर्मन लैंग्वेज में लिखा कि जहां चाह वहीं राह। इन्होंने उस व्यक्ति से कहा कि इसको संभाल कर रखना, आने वाले समय में इसकी कीमत बहुत बढ़ने वाली है। और वही हुआ। आने वाले समय में उस पेपर की कीमत, जब उसकी नीलामी की गई तो उस पेपर की कीमत लगी दो करोड़ रुपए। तो आप समझ रहे हैं, जहां व्यक्ति सफल होता है तो उसके सिग्नेचर की, उसकी लिखी और कही हुई बातों की कितनी वैल्यू बढ़ जाती है। अब मैं बताती हूँ albert einstein के बारे में कुछ अनोखी बातें, जैसे कि ये बहुत इंटेलिजेंट थे, लेकिन उसके बाद भी ये कई बार चीज़ें भूल जाया करते थे, जैसे कि ये अपने घर का एड्रेस भूल जाते थे। उसके अलावा एक बार की बात है, ये जा रहे थे ट्रेन में, कहीं सफ़र कर रहे थे, तो इनके पास टीटी आता है और इनसे टिकट मांगता है। ये अपना टिकट ढूंढने लगते हैं, तो टीटी समझ जाता है क्योंकि वो इनको जानता था। तो टीटी ने कहा कोई बात नहीं, मैं समझ रहा हूँ कि आपके पास टिकट ज़रूर होगा और मुझे इस बात का पूरा विश्वास है। फिर भी ये अपना टिकट ढूंढते रहते हैं। तो उस व्यक्ति ने कहा कि आप परेशान मत होइए, मैं आप पर ट्रस्ट करता हूँ, आपके पास टिकट होगा। तब इन्होंने उनको जवाब दिया कि पर मुझे पता कैसे चलेगा कि मुझे जाना कहाँ है। तो इतना जीनियस व्यक्ति पर बहुत सारी बातें ये भूल जाते थे। ऐसे ही एक बार की बात है, किसी ने इन, इनसे इनका फ़ोन नंबर पूछा तो इनको इनका फ़ोन नंबर पता नहीं था, तो इन्होंने बगल में रखी हुई एक डायरी उठाई और उसमें से अपना फ़ोन नंबर देखने लगे। तो उस व्यक्ति ने पूछा कि आपको आपका फ़ोन नंबर नहीं पता? तब इन्होंने जवाब दिया कि जो चीज़ किताबों में लिखी हुई है उसे याद रखने की क्या ज़रूरत है।
जीवन में अगर कुछ ढूंढना है तो कुछ नया ढूंढो। समझ में आया बच्चों, कितने महान व्यक्ति थे ये। तो समझ में आया आप लोगों को, जहां मेहनत है, जुनून है और फेल होने के बाद भी वापस से उसी जोश के साथ हम काम में लग जाते हैं तो ज़िंदगी में सफलता हमारे साथ चलती है, हमारे कदमों में होती है। बच्चों ऐसे ही आप लोगों को सैनिक स्कूल के लिए, आरआईएमसी एग्ज़ाम के लिए, मिलिट्री स्कूल के लिए आप लोगों को ऐसे ही तैयारी करनी है और जीवन में सफल होना है। अब मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, एक नेक्स्ट किसी अच्छे से जीनियस से साइंटिस्ट की स्टोरी आप लोगों के लिए मैं लेकर आऊंगी। तो जुड़े रहिए हमारे साथ एस डी जे एन वी सैनिक के साथ। चैनल को अभी लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thank you.